कि प्रतिवर्ष 26 जन्वरी को हमारे पूरे हिंदुस्तान में गरतन दिवस का परव मनाया जाता है लेकिन इस परव को मनाने से पहले हमें यह भी ग्यात वहना चाहिए कि यह परव क्यों मनाया जाता है इसके पीछे का रहस तो आज हम सभी को इस पर्व के बारे में इंफार्म करने वाले हैं हालाक सभी को तो मालूम है कुछ हमारे छोटे से छाथ छात्रा हैं इनको नहीं मालूम है जो निमने क्लास में हैं ऐसा मैं कुछ लोगों को नहीं मालूम है को इंफार्म करने जा रहा हूं उसमें आई हुई गलतियों को च्वा करें तो सरप्रतम हमारा देश 15 अगस्त सन 1947 को आजाध हुआ था उस समय हमारे देश में देश को चलाने के लिए कोई नियम और कानून नहीं बना हुआ था तो उसी समय उसी समय देश के तत्कालीर राष् लिए अधर चाइब करें समय द ghost also ग्यार हमां 18 इन में तयार हुआ फ्कियार्वयां चैनल कर सकते किरी वा लाफ़ा जियार दिगारां नाहीं याजिक एक समय दोव्لف वर्स 17 अफजा दिन में बंदकर तयार हुआ टा शंभिस नूंबर 19チャ족 को यह सम्विधार पारिथ हुआ इस संविधान को 26 मॉंबर को जो है Constitution यानि की संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं इसके बाद दो महीने बाद 26 जनबरी सर्फ 1950 को हमारे देश में देश का संविधान लागू किया गया तब ही से हम लोग इस 26 जनबरी को गरतन दिवस के रूप में मनाते चले आ रहे हैं हमारे देश का संविधान सबसे बड़ा लिखित यहों ब्यापट संविधान है जिसमें पहले 395 अनुच्छेद थे परंट बर्तमान में 448 अनुच्छेद है परंट उसमें जो है 250 अनुच्छेद सन 1935 के अजनियम से लिये गए है तथा इस संविधान में हमारे देश के सभी धर्मों एवं बर्गों के लिए समान अधिकार है जै है जै भारत जिन्दगी में कोई न कोई कहानी रहेगी और हम भी अपने कारक्रम में चार चार लगा देंगे अगर आपकी तालियों के महरवानी रहेगी कि सांती की नगरी अमन चैन का बसेरा है सारे जहां से अच्छा भारत देश ये मेरा है ना किले की फाईस है ना महल की फर्माईस है हम तो दीवाने है देश प्रहम के बसेरा की चाईस है ना कोई जाती ना कोई मजहव सबासो करोर देश वासियों की जान है सबसे बड़ा करतन दिवस ट्रेंडिंग हिंदुस्तान है ना जीओ धर्म के नाम पर ना मरो धर्म के नाम पर इंसानियत ही है धर्म बतर का बस जीओ बतर के नाम पर जैहिन जै भारत इसके बादिन अप्ना को सब्क्राइब साथ